नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो अगर आपके घर में बरकत नहीं हो पा रही है या फिर कारोबार में तरक्की नहीं हो रही है तो वास्तु शास्तर में इसके कुछ उपाई बताए गए हैं लेकिन आज जो उपाई मैं आपको बताने जा रही हूँ वो उपाई आपको 29 मार्च यानी की हिंदू नव वर्ष के दिन करना है ये उपाई इस प्रकार हैं 29 मार्च को ब्रह्म मूरत में उठकर नहाध होकर अपने घर के मंदिर में शीरी गनेश जी की प्रतिमा के आगे संकट नाशक सत्रोत का 11 बार पाट कीजिए इसके बाद एक हरे रंग की छोटी सी थेली तियार करें इसमें साथ मूंग, 20 ग्राम साबुत धनिया, एक पंचमुखी रुद्राक्ष, एक चांदी का रुपया और दो सुपारी और दो हल्दी की गांट रख कर बगवान गनेश जी की पूजा में रख दें पूजा समाप्त होने के बाद इस थेली को गर की तिजोरी में रख लें और इसे पूरे एक साल तक वहीं रखा रहने दें, ऐसा करने से आपके आर्थिक स्थिति में बहुत जल्दी बदलाव आएगा इसके साथ साथ दोस्तों गरीबों और ब्रामुनों को दान करते रहें क्योंकि हिंदु धर्म में ऐसा माना गया है कि जो दान हम करते हैं वो कई गुना बढ़कर हमारे पास पुन्य लोटाता है और जैसे की हिंदु नव वर्ष प्रारंब हो रहा है तो सबसे पहले अगर हम गनेश जी का पूजन करें तो ये पूरा साल हमारे लिए सुकदाई बीतेगा तो उम्मीद है दोस्तो आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी हमारा आपसे निवेदन है कि अगर जानकारी अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजी और हमारे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद